Hello Dosto, तो ये वीडियो जो है यार काफ़ी छोटा सा होने वाला है, क्योंकि मुझे जो है एक भाई का कमेंट आया था कि हमारा जो स्ट्रेंजर का मिक्सर आता है एस एम बारह जीरो तीन ई मॉडल, उसमें बोस कंपनी का डी डी थ्री को कैसे लगाया जाए। तो वैसे तो यार बहुत सारे लोगों को पता होगा, लेकिन जो भी मेरे नए साउंड वाले भाई है शायद उसे ना पता हो, तो वीडियो को बिना स्किप किए एकदम जो एंड तक देखते रहिए। तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त दिलीप परमार, आप देख रहे हैं dj shakti. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये है हमारा स्ट्रेंजर कंपनी का एस एम बारह जीरो तीन ई मिक्सर और ये हमारा बोस कंपनी का डी डी थ्री इको। तो फटाफट हम जो है इसका कनेक्शन करना सीखते हैं और थोड़ी बहुत टेस्टिंग भी मैं आपको जो है करा दूंगा। तो वीडियो यार काफ़ी छोटा होने वाला है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो है थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि अच्छी तरह से आपको दिखाई दे। तो कनेक्शन करने के लिए हमें ऐसे दो जैक टू जैक की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो अभी मैं जो है यहाँ पर लगा देता हूँ, तो आप जो है कलर को याद रखिएगा। तो ये जो ओक्स पोस्ट आउट है, ठीक है, उसमें मैं ये रेड वाला लगा देता हूँ, यहाँ पर मैंने लगा दिया। और दूसरा जो है रिटर्न ओक्स इन, इसमें जो है मैं ये ब्राउन वाला लगा देता हूँ, ठीक है। ये हो गया। अभी हम जो है डी डी थ्री में लगा देते हैं। तो देखिए हमने यहाँ से ओक्स आउट में ये रेड वाला लगाया था, ठीक है। तो जो भी हमने ओक्स आउट में लगाया वो डी डी थ्री में इनपुट में लगा देना है यहाँ पर, ठीक है। तो ये मैं इनपुट कर देता हूँ। और ये जो ब्राउन कलर का है वो हमने रिटर्न में यहाँ पर लगाया था, तो ये जो रिटर्न से निकला वो हमें यहाँ पर डी डी थ्री में आउटपुट के साइड लगा देना है, ठीक है। ये मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। तो देखिए सिंपल सा कनेक्शन है, मिक्सर से जो भी आउटपुट निकलेगा ऑक्स का वो जाएगा डी डी थ्री में इनपुट में, और डी डी थ्री से जो भी आउटपुट निकलेगा वो यहाँ पर मिक्सर में जाएगा रिटर्न वाले ऑप्शन में। तो चलिए अभी इसका करते हैं टेस्टिंग। तो इस मिक्सर में जो इनबिल्ट इको दिया गया है यहाँ पर, इसको आपको एकदम से बंद कर देना है, ठीक है। वरना क्या होगा, डी डी थ्री की भी इफेक्ट आएगी और इस मिक्सर में जो इको है उसके भी इफेक्ट आएगी, तो डबल इफेक्ट एक साथ हो जाएगी। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इफेक्ट को बंद कर देना है। उसके बाद यहाँ पर रिटर्न का गेन दिया गया, ठीक है। इसको जो पचास परसेंट खोलना है, क्योंकि हमने यहाँ पर रिटर्न किया है, तो इसको जो पचास परसेंट खोल दीजिए। उसके बाद जिस भी microphone में इको चाहिए वहां से आपको ये ऑक्स वाला वॉल्यूम खोलना है, ठीक है, जो ब्लू कलर का है। तो चलिए डी डी थ्री को ऑन करते हैं और यहाँ से मैं जैसे ही ऑक्स वाला वॉल्यूम खोलूंगा तो अभी आप जो है सुनिएगा। Hello check, hello check, hello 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 check, mic check, hello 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 check check. तो जैसे कि आप सुन पा रहे हो यार, हमारा जो डी डी थ्री का इफेक्ट है वो इस मिक्सर में आ चुका है। तो इसी तरह से आप जो है डी डी थ्री इको को स्ट्रेंजर के मिक्सर में लगा सकते हो। तो दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। और ऐसे ही नए नए इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारी dj shakti चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं जल्द ही एक नए वीडियो के साथ।